जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं Airforce phase 2 में gd की। देखो यार, मुझे पता है कि अभी आपका एग्जाम नहीं हुआ है और अभी हमें एग्जाम पर ही बात करनी चाहिए, राइट। लेकिन यार बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि gd के बारे में बताओ, क्योंकि यार अपने चैनल पर बहुत सारे फ्रेशर यानी कि वो अभी या तो अलेवन ट्वेल्थ में या तो वो अभी पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं। तो gd के मतलब gd के रिगार्डिंग उनके बारे में काफी सारी कंफ्यूजन है और वो जानना चाहते हैं, इसलिए मैं इस वीडियो बना रहा हूं ताकि आप सब तक सही इंफॉर्मेशन पहुंच सके और आप सब अपना पूरा फोकस एग्जाम पर कर सको। तो आप कंप्लीट वॉच करना वीडियो को। मैं आपको ये भी बताऊं कि आपको gd में क्या गलती नहीं करनी है और जो मतलब लास्ट टाइम यानी कि जनवरी में gd इस बार हुआ था फेज 2, उसमें क्या गलती करने पर कैंडिडेट आउट हो रहे थे, तो आप कंप्लीट वॉच करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि अगर आप एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हो फेज 1 का, तो आपको फेज 2 में शामिल होने का मौका मिलता है और फेज 2 में आप पीएफटी और srt क्वालिफाई करने के बाद gd में शामिल होते हो। तो आ, आप सबको ये भी शायद पता हो कि gd क्वालिफाई करना जरूरी है, यानी कि gd में आपको क्वालिफाई करना, पास होना जरूरी है। जैसा कि आपको एग्जाम क्वालिफाई करना जरूरी है, वैसे ही आपको पीएफटी, srt, gd भी क्वालिफाई करना जरूरी है। बाकी यार gd को लेकर आपको बहुत ही टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि यार gd बहुत ही डिफिकल्ट यानी कि बहुत ही टफ नहीं होता है, क्योंकि उन्हें ही पता होता है कि अभी जो हमारे सामने gd में बैठा है एस्पिरेंट वो अभी केवल ट्वेल्थ पास आउट है, राइट। तो इसे अभी इंग्लिश उतनी ज्यादा नहीं आती, तो आपको gd को लेकर बहुत ही डरने की जरूरत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि gd में आखिर होता क्या क्या है। तो आप अगर srt क्वालिफाई कर लेते हो फेज 2 में, पीएफटी का srt होता है, और आप अगर srt क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको gd में शामिल होने का मौका मिलेगा। gd में सबसे पहले क्या होगा कि आप सभी को करीब 15-15 के ग्रुप में बांट दिया जाएगा। आ, देखो यार अधिकतर एससी पर 15-15 का ग्रुप ही बनता है, बाकी कई कई एससी पर 16 से अधिक या 16-17 का ग्रुप भी बनता है, लेकिन मैक्सिमम एससी पर 15-15 कैंडिडेट का ग्रुप ही बनता है। बाकी आपको जो एससी मिलती है मतलब फेज 2 के लिए, वो आपके प्रेफरेंस पर डिपेंड होता है, यानी कि जब आप फॉर्म फिल करते हो तो वहां पर आपसे 5 प्रेफरेंस मांगते हैं फेज 2 के एएससी के रिगार्डिंग, तो आप वहां पर जो प्रेफरेंस देते हो आपको उन्हीं में से एक एएससी मिलती है फेज 2 के लिए। तो gd में क्या होता है, आपका जो ग्रुप बन जाएगा 15-15 का, उसके बाद आप सभी को यानी कि जो 15-15 रहेंगे 15 कैंडिडेट को एक यू शेप में यानी कि ऐसे बैठा दिया जाएगा। यू शेप में आप समझ रहे हो ना, यू शेप, यू शेप मतलब ऐसे ऐसे यू शेप में आपको बैठा दिया जाएगा और आपके सामने 2 या 3 ऑफिसर बैठे रहेंगे। और gd स्टार्ट होने से पहले आप सभी से एक पीआईक्यू फॉर्म फिल करवाया जाता है। उस पीआईक्यू फॉर्म में आपकी सारी पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है, यानी कि आपकी छोटी से छोटी इंफॉर्मेशन उसमें होती है। तो उसमें सबसे पहले क्या होता है कि आप सभी को एक पैराग्राफ, एक कागज का पेपर मिलता है। पेपर आप बोल सकते हो, जैसे आप साइबर कैफे पर जाते हो फोटोकॉपी करवाने के लिए, तो वहां पर आप जो पेपर आपको मिलता है फोटोकॉपी के लिए जितना बड़ा, वह सेम वैसे ही पेपर आप सबको वहां पर मिलता है। और उस पैराग्राफ को पढ़ने के लिए आप सभी को फाइव फाइव मिनट टाइम मैक्सिमम मिलता है। देखो बोल रहा हूँ मैक्सिमम 5 मिनट मिलता है, इससे कम भी आपको मिल सकता है, लेकिन मैक्सिमम आपको 5 मिनट टाइम मिल जाता है। बाकी कई एससी पर क्या होता है कि सिर्फ एक ही पेपर होता है और पढ़कर आप उसे आगे पास करते चलते हो, राइट। लेकिन अधिकतर एससी पर आप सभी को पेपर अलग से मिल जाता है, यानी कि 15 लोग मान लो तो आप सभी को 15 पेपर मिल जाएगा और आपको पढ़ने के लिए उसमें करीब 5 मिनट का समय मिलेगा।
और उस पैराग्राफ में ये कहीं भी मेंशन नहीं होगा कि ये मतलब gd का टॉपिक क्या है, यानी कि आपको पैराग्राफ खुद से पढ़कर समझना रहेगा कि मतलब ये किस टॉपिक के बारे में पैराग्राफ लिखा हुआ है। बाकी यार जो पैराग्राफ आपको मिलता है उसकी लैंग्वेज बहुत ही डिफिकल्ट नहीं होती, यानी कि आप उसे जब पढ़ोगे तो आप बहुत ही आराम से आइडिया लगा लो कि आ, मतलब हमारा टॉपिक क्या होने वाला है और हमें क्या बोलना है, अगर आपने ठीक ठाक तैयारी कर रखी है तो। बाकी पैराग्राफ में ये कहीं भी मेंशन नहीं होगा कि gd का टॉपिक क्या है, यानी कि जो पैराग्राफ आपको मिला है वो टॉपिक क्या है, क्योंकि यार जब आप gd स्टार्ट करोगे तो आपको बोलना पड़ेगा कि आपका टॉपिक क्या है। जैसे ही आप पैराग्राफ पढ़ लेते हो, पैराग्राफ आपसे को मतलब फिर से वापस ले लेंगे। उसके बाद आप सभी को लाइन से बारी बारी से एक एक मिनट का टाइम मिलता है और कुछ एससी पर दो मिनट का टाइम ही मिलता है, लेकिन मैक्सिमम एससी पर सिर्फ एक मिनट का टाइम मिलता है और आपको उस एक मिनट में अपना इंट्रो बोलना होता है और उसके बाद आपको टॉपिक पर बोलना होता है। लेकिन कई कई एससी पर आपसे आपसे साफ साफ बोलते हैं कि देखो हमें आपके बारे में पता है, आप अपने बारे में सॉरी हमें आपकी फैमिली के बारे में नहीं जानना है, आप सिर्फ अपने बारे में बताओ और टॉपिक पर आ जाओ, राइट। तो आपको वहां पर सिर्फ इंट्रोडक्शन बोल कर यानी कि अपने बारे में बताकर थोड़ा सा आपको डायरेक्ट टॉपिक पर आ जाना है, क्योंकि देखो आप सबने सुना हो कि मतलब ये first impression is last impression, right. तो आपको पहली बार में वहां पर अपनी बाजी मार लेनी है, यानी कि आप जब इंट्रो देते हो तो वहीं पर आपको इतने अच्छे टॉपिक के बारे में बोल देना है कि आप यानी कि जब gd स्टार्ट हो जाए तो आपको वहां पर ऑफिसर मतलब थोड़ा सा ज्यादा मतलब आपकी तरफ मतलब थोड़ा सा ज्यादा आपको प्रेफर करें, राइट। तो क्या होगा कि जैसे आप सभी मतलब बारी बारी इंट्रो दोगे और टॉपिक पर बोलोगे, यानी कि एक मिनट में आपको करीब तीस सेकंड इंट्रो बोलना होता है अपना, यानी कि अपने बारे में, और तीस सेकंड टॉपिक पर सबको वो मतलब आ, मौका मिलता है बारी बारी से। तो जैसे ही आप इंट्रो दे लोगे उसके बाद gd स्टार्ट होती है। तो देखो यार gd में क्या होता है कि जो आपको टॉपिक मिलती है, यानी कि जो आपका पैराग्राफ रहता है उसी के बारे में आपको डिस्कस करना होता है और gd टोटली इंग्लिश में होती है, यानी कि आपको टॉपिक पर इंग्लिश में बोलना होता है। देखो यार वहां पर मैक्सिमम आपको दो या तीन बार बोलने का मौका मिलता है, राइट। तो आपको मौका वहां पर खुद से बनाना पड़ेगा। बाकी यार देखो gd से आप बहुत डरो मत, gd बहुत ही आसान होता है अगर मैं कहूँ तो, तो वहां पर आपको मौका खुद से बनाना पड़ेगा। बाकी आ, जो मतलब कई ऐसी होती हैं जहां पर एस्पिरेंट यानी कि जो होता है कैंडिडेट वो नहीं बोल पाता है, तो लास्ट में खुद से बोलते हैं कि मतलब जो नहीं बोलना अभी मतलब बोल पाया है वो बोलना चाहे तो बोल सकता है, तो आप अपना हाथ ऐसे ऊपर उठा सकते हो। बाकी यार अगर आपने तैयारी अच्छी कर रखी है तो आप जब gd स्टार्ट होगा तभी आप बीच में मौका ले लोगे। तो करीब gd चलती कहीं कहीं पंद्रह मिनट, कहीं बीस मिनट, तो कहीं आधे घंटे, राइट। तो उसमें क्या होगा कि जैसे मान लो मैंने अपना पॉइंट रखा, आप मेरे पॉइंट से सहमत तो आप बोल दोगे I am agree with you, right. ऐसे ऐसे मतलब डिस्कस होता रहता है, उसे मतलब इंग्लिश टू इंग्लिश डिस्कस होता है। बाकी इस बार कई कई एससी पर यह भी सुनने को मिला है कि ऑफिसर बोल रहे थे कि हिंदी में ही बोल दो लेकिन आप बोलो कुछ, राइट। लेकिन देखो gd में ऐसा नहीं होता है, आपको इंग्लिश में ही बोलना होता है। तो अगर आप में से किसी के भी मतलब स्पोकन वीक है तो यार बहुत ही मतलब डरने की जरूरत नहीं है, वो मतलब स्टार्टिंग में ही बोल देते हैं हमें अंग्रेज नहीं बनाना है, आपको मतलब बोल हमें मतलब जज करना है कि मतलब आ, आप जो मतलब ग्रुप के साथ काम कर सकते हो ना, क्योंकि यार देखो आप सबको पता है कि आप फौज में जा रहे हो, राइट, और आप सभी को ग्रुप में काम करना पड़ेगा और एक अच्छी टीम तभी बन पाएगी जब ग्रुप में सभी का तालमेल अच्छा होगा। तो वहां पर क्या होता है कि अगर मान लो आप स्पोकन में ग्रामेटिकल एरर करते हो, लाइक मान लो आपने कुछ मतलब गलत बोल दिया ग्रामर में, तो कोई दिक्कत नहीं, उतना चलता है। क्योंकि जैसे देखो जो हम लोग हिंदी बोलते हैं ना, इसमें भी काफी एरर होता है, राइट। तो सेम उसी प्रकार से आप इंग्लिश में भी थोड़ा बहुत एरर मतलब कर सकते हो, तो उतनी मतलब कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं कि आपकी स्पोकन वीक है तो आपको वहां बहुत दिक्कत होगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो क्या होता है वहां पर कि जैसे, हाँ मैं आपको बताना भूल गया कि मतलब आपसे स्टार्टिंग में जो पीआईक्यू फॉर्म फिल करवाते हैं उसमें आपकी सारी इंफॉर्मेशन होती है। तो जब आप अपना इंट्रो दोगे तब आप इंट्रो में सिर्फ वही बोलना जो आपने अपने पीआईक्यू फॉर्म में फिल कर रखा है, क्योंकि यार देखो कहीं ना कहीं ऑफिसर के पास आपकी सारी इंफॉर्मेशन होती है, क्योंकि जो आप पीआईक्यू फॉर्म फिल करते हो वो पीआईक्यू फॉर्म उस टाइम ऑफिसर के पास ही रहता है। तो आप इंट्रो में वही बोलना जो आपने पीआईक्यू फॉर्म में फिल कर रखा है। तो करीब आपका जीडी चलता है करीब 15-20 मिनट, 25 मिनट, कहीं कहीं 30 मिनट भी, लेकिन मैक्सिमम मतलब अधिकतर एससी पर 15-20 मिनट ही आपका जीडी चलता है। और उसमें एक तरीके से मैं ये कहूँ कि सभी को बोलने का मौका मिल जाता है। तो जीडी एक तरीके से काफी आसान ही होता है। उसके बाद जब सभी ग्रुप का जीडी मतलब हो जाता है, यानी कि मान लो करीब डेढ़ सौ लोग बचे हुए हैं तो डेढ़ सौ लोगों को मतलब पंद्रह पंद्रह में डिवाइड कर देंगे, और जब सभी का जीडी हो जाएगा तो आप सभी को बैठा दिया जाएगा और उसके कुछ देर बाद ऑफिसर्स आपका रिजल्ट अनाउंस कर देंगे, यानी कि कौन कौन क्वालिफाई वो बताएंगे और कौन डिसक्वालीफाई वो बताएंगे। तो वहां पर जितने लोग क्वालिफाई हो जाते हैं उनको मतलब थोड़ा मतलब वगैरह फॉर्म वगैरह फिल करवाते हैं, बाकी जो वहां से आउट हो जाते हैं वहां पर मतलब उनको वापस भेज देते हैं। बाकी अगर आप जीडी क्वालिफाई कर लेते हो तो फेज टू का आखिरी टास्क होता है, उसके बाद आपको मेडिकल के लिए डेट मिल जाती है, यानी कि आपको मेडिकल के लिए कार्ड मिल जाता है। और देखो यार, अगर अब बात करें कि जीडी में गलती क्या आपको नहीं करनी, तो पहली गलती आपको जीडी में नहीं करनी कि आपको फिश मार्केट का हिस्सा नहीं बनना। यानी कि जैसे मान लो आ, जैसे मान लो कोई ऐसा मतलब सिचुएशन आ गया कि मतलब मैं भी बोल रहा हूं, सामने वाला बोल रहा है, इधर वाला बोल रहा है, मतलब अपनी तरफ से चिल्लाए पड़े हैं और कोई सुन नहीं रहा किसी की, तो उसमें आपको बचने का प्रयास करना है, यानी कि आप उसमें बिल्कुल भी मत बोलो। देखो यार, अभी आपको लगता हो कि मतलब मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन वहां पर क्या होता है ना कि बंदा कंट्रोल नहीं कर पाता, वो बोल देता है, तो आपको थोड़ा सा ये कंट्रोल करना है। उसके अलावा आपको थोड़ा सा अपने बैठने के ध्यान देना कि आप मतलब कैसे बैठे हो, आप डिसिप्लिन हो या नहीं, राइट। और उसके साथ साथ आपको जो भी वर्ड्स बोलने हैं वो थोड़ा सा पोलाइट होना चाहिए, यानी कि थोड़ा सा ऐसे होना चाहिए कि जैसे आप बोल रहे हो कि मतलब कि आप ग्रुप को एक साथ लेकर चलने का प्रयास करो, आपको वहां पर थोड़ा सा ऐसा शो करना है। बाकी काफी लोग कहते हैं कि वहां पर आप लीडरशिप लो, काफी लोग कहते हैं आप लीडरशिप मत लो। मैं कहूंगा यार आप दोनों से बचो, यानी कि आप दो तीन बार बोलने का प्रयास करो, उसके बाद यार आप मतलब मत रखो। वैसे वो आप खुद वो आपको मतलब खुद ही बोल दें कि मतलब आप बस करो, आप मत बोलो। बाकी हाँ देखो, अगर वो आपको एक बार बोल दे कि आप मत बोलो आप, तो आप बिल्कुल मत बोलना, ये नहीं कि यार आप मतलब फिर भी बोलो। फिलहाल छोड़िए सारी मतलब बातें बात की हैं, मतलब आपको जब आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बाद मैं आपसे बात करूं कि आपको जीडी में क्या करना है क्या नहीं करना है। तो दोस्तों ये रहा group discussion का मतलब एक कंप्लीट वीडियो, यानी कि जीडी में क्या क्या होता है और क्या कैसे होता है। बाकी अगर आपकी कोई और क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आपका कमेंट में सभी का रिप्लाई करता हूं। बाकी अगर आपको लगता है कि आपका जो डाउट है वो कमेंट में क्लियर नहीं हो पाएगा तो आप मेरे पास इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, राइट। बाकी यार आखिरी में आप सभी को एक सलाह दूंगा कि भाई आप सभी यार घर में रहो और प्रयास करो कि आप थोड़ा सा हेल्दी रहो, यानी कि आपकी तबीयत खराब ना हो पाए, राइट। क्योंकि यार देखो अगर आप सभी को गलती से फीवर आ गया ना तो यार कम से कम आपका एक हफ्ता दो हफ्ता आपका निकल जाएगा फीवर से रिकवर होने में। और देखो यार कहीं ना कहीं अगर एक बार आपकी पढ़ाई बंद हो गई ना तो यार दोबारा फिर से रिदम पकड़ना काफी मुश्किल हो जाएगा, राइट। क्योंकि यार देखो इस वक्त जिसको फीवर हुआ है या जो मतलब बीमार पड़ा है ना, उससे जाकर पूछो भाई कि यार आ, वो जब मतलब ठीक होने के बाद भी उसकी क्या हालत है। तो यार प्रयास करना कि आप थोड़ा हेल्दी रहो, बीमार मत पड़ो, ताकि आपकी पढ़ाई बंद ना होने पाए। क्योंकि यार देखो आप सबको पता है कि इस वक्त बहुत से लोग पढ़ाई कर रहे हैं, राइट, और बहुत से लोग पढ़ाई नहीं भी कर रहे हैं। और एग्जाम यार वही क्वालिफाई करते हैं ना जिनको मतलब तैयारी अच्छी रहती है, जिनको मतलब लगभग सब कुछ आने लगता है। और देखो यार सब कुछ तभी आएगा जब आप लगातार पढ़ोगे। तो भाई प्रयास करना कि आप सभी घर में रहो, हेल्दी रहो और बीमार ना हो पाओ। बाकी, बात बाकी बातें बाद में करेंगे। तो जय हिंद, जय भारत, तो वंदे मातरम, नमस्कार।